जनपद चमोली में भारत चीन सीमा को जोड़ने वाले सामरिक दृष्टि से महत्वपूर्ण ढ़ाक नाले में स्टील गर्डर पुल का रक्षा मंत्री भारत सरकार राजनाथ सिंह द्वारा विधिवत शुभारंभ कर देश को समर्पित किया गया है। साथ ही भापकुंड़ और रिमखिम में निर्मित पुलों का वर्चुअल उद्घाटन किया गया। सेना,आईटीबीपी के साथ सीमांत क्षेत्र के ग्रामीणों की आवाजाही प्रभावित न हो इसके लिए बीआरओ द्वारा ढ़ाक नाले पर तिरानवे मीटर स्पान का स्टील गर्डर पुल का निर्माण किया गया। इसमें सीमा की अग्रिम चौकी नीति पास,रिमखिम सहित अन्य जगहों पर आवाजाही सुगम हो जाएगी। पुल का निर्माण कार्य वर्ष 2018 में प्रारंभ हुआ व 17.80 करोड़ की लागत से पुल का निर्माण हुआ।
आज पूरे देश के लिए आने वाले प्रत्येक यहाँ पर्यटक को, श्रद्धालु को जो सुविधा प्रदान हो रही है वो हम सबके समक्ष हैं। उसी प्रकार से भारतमाला प्रोजेक्ट, अभी कैलाश मानसरोवर की बात रघु जी यहाँ से कर रहे थे और उस पर काम हो रहा है। यहीं से स्वामली, शिमली, ग्वालदम और जौलजीबी तक का मार्ग वह भी तेजी से निर्माण उसका हो रहा है।
उत्तराखंड की धामी सरकार द्वारा युवाओं को रोजगार देने के लिए लगातार काम किया जा रहा है। उत्तराखंड के लोगों को रोजगार देने के लिए प्रदेश सरकार ने हाल ही में इन्वेस्टर समिट का आयोजन किया था, जिसमें 3.56 लाख करोड़ के एमओयू साइन हुए थे, जिसे अब प्रदेश की धामी सरकार धरातल पर उतारने की तैयारी में लगी हुई है।
विपक्ष के लोग बार बार चिल्ला रहे थे बेरोजगारी को लेकर, पूरे देश में हंगामा काट रहे थे, ये उनके मुंह पर उत्तराखंड ने करारा तमाचा मारा है। उत्तराखंड में साढ़े तीन प्रतिशत जो है बेरोजगारी दर कम हुई है। ये माननीय पुष्कर सिंह धामी जी के कुशल नेतृत्व का ही नतीजा है। जिस प्रकार लगातार वो दिन रात काम कर रहे हैं, युवाओं के लिए काम कर रहे हैं, महिलाओं के लिए काम कर रहे हैं, प्रत्येक वर्ग को लेकर जो है पुष्कर सिंह धामी जी संजीदगी से काम कर रहे हैं, उसका नतीजा है। आप देखिए, उन्होंने जो है तीर्थाटन को लेकर लगातार काम किए, उन्होंने पर्यटन को लेकर लगातार काम किए, उन्होंने राफ्टिंग तक स्वयं की कई किलोमीटर तक चलकर, ताकि जो है इसमें पर्यटकों को बढ़ावा मिले और युवा स्वरोजगार को जो है अपना सकें। वो लगातार होम स्टे में जाकर ठहरते हैं। ऐसे अनेकों अनेक जो है उदाहरण हैं जो मैं आपको दे सकता हूँ। इसी के कारण जो है ये बेरोजगारी दर घटी है और हमारे युवा लगातार जो है उस प्रदेश में अपना स्वरोजगार अपना रहे हैं और रोजगार उनको मिल रहा है।
भारतीय जनता पार्टी ने आगामी लोकसभा चुनाव को लेकर प्रचार प्रसार तेज कर दिया है, जिसके तहत 5 जनवरी से दीवार लेखन का कार्यक्रम प्रदेश के सभी 11,000 से अधिक बूथों पर किया जा रहा है, जिसकी अभी तक की प्रगति के संबंध में दीवार लेखन कार्यक्रम के प्रदेश संयोजक आदित्य चौहान ने बताया कि अभी तक प्रदेश के लगभग आधे से अधिक बूथों पर दीवार लेखन का कार्य संपन्न हो चुका है, जिसमें प्रत्येक बूथ पर कम से कम पाँच जगह पर दीवार लेखन का कार्य किया जा रहा है, जिसमें पार्टी के द्वारा दिए गए नारे एक बार फिर से मोदी सरकार स्लोगन का लेखन कार्य हो रहा है।
दीवार लेखन के माध्यम से जो लोकसभा चुनाव की तैयारियों का चरणबद्ध तैयारियाँ हैं, वो लगा बहुत वृहद स्तर पर उत्तराखंड में चल रही हैं। उत्तराखंड भारतीय जनता पार्टी के लगभग साढ़े ग्यारह हजार बूथों में से आधे आधे बूथों पर अभी तक काम, आधे से अधिक बूथों पर काम हो चुका है। प्रत्येक बूथ पर हम कार्यकर्ताओं द्वारा पाँच बूथ पेंटिंग, वॉल राइटिंग के माध्यम से एक बार फिर से मोदी सरकार का नारा दिया लिखा जा रहा है और निश्चित तौर से कार्यकर्ताओं के उत्साह और बहुत अच्छे तैयारी के साथ, उनकी मेहनत के साथ ये काम आगे चल रहा है।
भाजपा प्रदेश कार्यालय में कैबिनेट मंत्री सौरभ बहुगुणा ने पत्रकार वार्ता की। इस दौरान अपने विभागों में पौने दो साल के कामकाज की जानकारी मीडिया के सामने रखी। पशुपालन मंत्री सौरभ बहुगुणा ने बताया कि पशुपालन विभाग में गोट वैली प्रोजेक्ट को सभी जनपदों में सफलता मिली है। तेरह जनपदों में इस योजना के तहत सात सौ बयानवे लाभार्थियों को लाभ मिला। मुर्गी पालन में भी दो स्तर पर विभागीय योजनाओं की लॉन्चिंग की गई, जिसमें 10 जनपद में 1941 लाभार्थी जुड़े। पहली बार देश में 4500 एंबुलेंस पशुओं को लेकर शुरू की गईं।
नहीं, पिछले पौने दो साल में लगातार हमने कोशिश करी है कि हमारे विभागों के माध्यम से जो माननीय मुख्यमंत्री जी की सोच है रोजगार उत्पन्न करना और पलायन को कहीं ना कहीं वार करना उसके ऊपर, वो हमने उस पर कोशिश करी है। हमने अपने पशुपालन विभाग और हमारे डेयरी विभाग में लगभग लगभग तीन ऐसी योजनाएँ शुरू करी हैं जिससे कि हमने रोजगार भी उत्पन्न किया है और पलायन पे भी हमने वार किया है। गोट वैली प्रोजेक्ट हमारा हमारा कुकुट वैली प्रोजेक्ट, हमारे दूध के अमाउंट में वृद्धि, हमारे सब्सिडी साइलेज और भूसे पे हमारी सब्सिडी इंक्रीमेंट, गंगा गाय योजना के तहत हमने दो तीन पाँच गाय के साथ जो एस सी एस टी और जनरल कैटेगरी जो हमारी महिला हैं उनको 25 परसेंट से बढ़ा के सब्सिडी 75 परसेंट करना, हमारे जनरल लोगों के लिए 25 परसेंट से सब्सिडी बढ़ा के 50 परसेंट करना, इससे हमारे बहुत फ़ायदा हुआ देखने को। हमारा दूध का प्रोक्योरमेंट 25 परसेंट बढ़ा। उत्तराखंड में हम दो लाख तीस हज़ार लीटर तक पहुँच चुके हैं जनवरी में, जब तक हम जो कि हम ये मार्च में अचीव करते थे इस ले, इस लेवल को। उसी के साथ साथ हमने लगभग लगभग सत्रह सौ नब्बे लोगों को गोट वैली प्रोजेक्ट में बेनिफिशरी बनाया है और ग्यारह सौ बारह सौ लोगों के आसपास हमने पोल्ट्री वैली में लोगों को बेनिफिशरी बनाया है।
22 जनवरी को राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा होने वाली है, जिसको लेकर देश भर में तैयारियाँ चल रही हैं। एक ओर जहाँ भाजपा 22 जनवरी को राम मंदिर में होने वाली प्राण प्रतिष्ठा से पहले कई कार्यक्रमों को आयोजित कर रही है, तो वहीं उत्तराखंड महिला कांग्रेस 22 जनवरी को सुंदरकांड का पाठ करेगी। उत्तराखंड महिला कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष ज्योति रौतेला ने बताया कि 22 जनवरी को प्राण प्रतिष्ठा होगी। यह काफ़ी खुशी का माहौल है और इसमें कांग्रेस भी शामिल होने जा रही है।
देखिए ये क्योंकि उस दिन राम लला जी की प्राण प्रतिष्ठा हो रही है तो हम लोगों को लगा कि इस खुशी में हमको भी शामिल होना चाहिए और इसलिए हम लोगों ने पूरे प्रदेश में जो हमारी महिला कांग्रेस की टीम है वो हर जगह मंदिरों में और हम लोग यहाँ पीसीसी में सुंदरकांड करेंगे, भजन कीर्तन करेंगे और मिठाइयाँ बांटेंगे क्योंकि राम लला की, राम भगवान राम सबके हैं, वो हमारे भी हैं और हम लोगों को लगता है कि हमको हमको उनके प्राण प्रतिष्ठा में इसका आयोजन, सुंदरकांड का आयोजन करना चाहिए, हमें कीर्तन भजन करना चाहिए, मिठाइयाँ बांटनी चाहिए तो वो कार्यक्रम हम लोग बाईस तारीख को कर रहे हैं।